कोडों का अनुपात 3, 4, 5, 6 है सबसे छोटे कोड का मान बताना है तो दोस्तों इस स्वाल को कैसे हल करेंगे चले देखते हैं तो सबसे हम माल लेते हैं कि चतुरभुच के 4 कोड A, B, C और D है चारो कोड में अनुपात यहां पर लिख लिएता हैं तो चारो कोड में अनुपात दिया है दोस्तों 3, 4, 5, 6 तो इसको ऐसे लिख लिएता हूं तो सबसे पहले हम अनुपात को यहां हटा देते हैं तो A कमान यहां निकल के आएगा 3X A कमान हो गया 3X उसी प्रकार से यहां B कमान निकालेंगे दोस्तो B कमान निकालेंगे तो B कमान हो जाएगा 4X फिर उसी प्रकार से हम C कमान निकालेंगे तो C कमान हो जाएगा 5X फिर उसी प्रकार से निकालेंगे यहां D कमान तो D कमान हो जाएगा 6X हो जाएगा तो हम जानते हैं दोस्तों कि चतुर भुच के चारो कोड़ों को योगफल 360 हन्स होता है तो चारो कोड़ों को जोड़के यहां 360 हन्स लिखते हैं तो कोड A प्लस कोड B प्लस कोड C प्लस कोड D बराबर 360 हन्स चतुर भुष के चारो कोडों के योगफल 360 हंस होता है तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों सब कमान डग देते हैं A कमान डग देता है यहाँ पे 3X, B कमान डग देता हूँ 4X, प्लस C कमान डग देता हूँ 5X, प्लस D कमान यहाँ रखेंगे D कमान यहाँ पर दोस्तों दिया है 6X और बराबर 307 तो इसको जोड़ लेता हूँ 4, 3, 7, 7, 5, 12, 12, 6, 18 18X बराबर मिल गया 306 तो X कमान निकालेंगे दोस्तों यहाँ पर 18 से काटेंगे इसको यह 20 बार जाएगा X कमान आ गया 20 अब हमसे पूछ रहा है कि सबसे छोटे कोड कमान बताईए तो सबसे छोटा कोड इसमें कौन सा है 3X है सबसे छोटा कोड A है जिसका मान है 3X तो इसी में हम X कमान नख देंगे छोटा कोड पता चल जाएगा तो सबसे छोटा कोड यहाँ हो जाएगा a बराबर 3x a कमान हो जाएगा 3 गुड़ते x कमान लखेंग दोस्तों यहाँ पे 20 a कमान मिलेगा 60 हंस तो सबसे छोटा कोड़ हमारे पास आया 60 हंस तो यह इसका राइट अंसर हो जाएगा इसमें त्रिभूज का छेत्रफल हमें बताना है आधार दिया है 9.6 cm और उचाई दिया है 5 cm तो त्रिभूज का छेत्रफल पूछ रहा है तो कैसे निकालेंगे यहाँ पे तो त्रिभूज का छेत्रफल बराबर होता है जब आधार और उचाई दिया हो एक बटा दो गुड़ते आधार गुड़ते उचाई यह सुतर लगा देंगे आधार गुड़ते उचाई तो एक बटा दो गुड़ते आधार कितना दिया है दोस्तों नौ दसमलो छा दिया है गुड़ते उचाई दिया है पांच सेंटीमीटर तो यहां पांच रख देंगे तो चलिए देखते हैं इसको कैंसिल करते हैं दो सी इसको कैंसिल करेंगे तो यह जाएगा दो चौका आठ दसमलों लगाएंगे और दुई अठ्छे सोल अग गुड़ते यहां बचा पांच अभी इन दोनों संख्याओं को गुड़ा कर लेता हूं पान अठ्छे चालिस हांस स्वर्ण सेंटीमीटर यह इसका अंसर हो जाएं उस त्रिभूच की उचाई ग्यात किजिए जिसका च्छेतर फल पैतालिस स्वर्ण सेंटीमीटर तथा आधार फं़र सेंटीमीटर हो तो कैसे लगाएंगे दोस्तों इस स्वाल को तो चली देखते हैं त्रिभूच का उचाई तो त्रिभुज का छेत्रफल दिया है दोस्तो 45 वरक सेंटीमीटर तो छेत्रफल नीचे लिख देंगे 45 बराबर एक बटा दो गुर्टे आधार दिया है दोस्तो 15 सेंटीमीटर तो आधार नीचे लिख देंगे 15 गुर्टे उचाई हमसे पूछ रहा है उचाई को हम माल लेते हैं यच तो इसको कैंसिल करते हैं पंदरह एक का पंदरह पंदरह तियां पैतालिस तो तीन में ये दो का गुड़ा हो जाएगा तीन गुड़ते दो बराबर इधर यच बचेगा तीन दुना 6 सेंटीमीटर तो ये आई तिर्भुच की उचाई तिर्भुच की उचाई कितनी वए आई 6 सेंटीमीटर तो ये इसका राइट एंस किसी संख्या यक्स में 5 से भाग देने पर भागफल 7 आता है तो वह संख्या बताईए तो चली दोस्तों देखते हैं यह कैसे प्रश्न हल होता है तो उससे पहले दिया है संख्या यक्स यक्स में कह रहा है कि 5 से भाग दे दिया जाता है तो 5 से जब भाग देते हैं दोस्तों भागफल आता हमारे पास यहाँ पर 7 तो हमसे कहता है कि वह संख्या बताईए मतलब इस यक्स का माल हमें बताना है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं भाग को बटे में इसको ऐसे लिख देता हूँ यक्स बटा 5 अब बराबर हो गया 7 तो क्या करेंगे यहाँ पे 5 भाग में है उधर जाय गुड़ा हो जाएगा तो 7 में 5 गुड़ा कर देंगे तो 7 पचे 35 तो वह संख्या आई 35 तो यह राइट एंसर हो गया इसी रासी का 5% 600 रुपय के 15% के बराबर है वह रासी गयाद किजिए तो दोस्तो हम माल लेते हैं कि माना वह रासी यक्स है माना वह रासी यक्स है अब हमसे कहता है क्या दोस्तो रासी का 5% मतलब यक्स का 5% बराबर है किसके 600 रुपय के 15% के बराबर है तो ऐसे लिख लिया अब इसको हलका लेंगे दोस्तो तो यक्स का माने होता है गुड़ा 5% को 5 पटा 100 लिख से देता हूँ और ये 600 गुड़ते 15% 15 बटा 100 हो जाएगा 100 से 100 ये कैंसिल हो जाएगा तो यहां बचेगा यक्स गुड़ते 5 बराबर 600 गुड़ते 15 5 से इसको कैंसिल कर देता हूँ 5 तिया 15 तो बचा 600 गुड़ते कितना 3 अब इसको हलकरेंग दोस्तो तो यक्स बराबर गुड़ा कर देंग तो 1800 हो जाएगा तो वह रास कितना आया 1800 रुपई वह रास है ये इसका राइट एंसर हो जाएगा